सब्सक्राइब कर दो हमारे यूट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए तो दोस्तो आज की वीडियो के अग्जामिन करेंगे कि आज जो क्लास 12 का बौर्ड अच्छी लगती है तो फिर वीडियो जुरू शेकर ना तो बिना टाम विश्के वीडियो को स्टार्ट करते है तो दोस्तों जो आद का paper बनकर आया तो वो काफी simple था, easy था, but lengthy था बहुत सरे student मेरे को भी call करके कह रहे कि सर मेरे paper छूट कया और बहुत सरे student ये भी कह रहे कि सर paper पूरा complete हो गया, time पर ही complete होगा तो उसको देखते हुए ये पूरा confirm हो गया है कि जो आद का paper बनकर रहा था board exam का English का वो काफी lengthy था, जिनकी writing sheet अच्छी थी, जिनको paper पूरा आता था वो उनका paper time से complete होगा, कुछ student कार थोड़ा बहुत paper छूट गया होगा बर दोस्तों जिनका paper छूटा है वो निरास मतो, demotivate मतो, जो next आपका exam होगा उसके अदर अच्छी preparation करना और अच्छी speed से करना जिससे आपको वो paper ना छूटे गाइस देखो अगर आप जो paper छूट गया है उसको आपको लेकर बैठ जाओगो तो आपको दूसर paper भी खराब हो जागा इसलिए जो paper होगे उनको भूल जाओ, अब तो next exam आने वाले उनकी preparation अच्छी तरीके से करो और आज मैंने एक बात notice करें कि जो आज अंसिंग पैसे आए थे वो काफी simple थे as compared to last year और उससे पहले जिते paper है उसमें से सबसे simple मेरे को आज वाले अंसिंग पैसे लगे बहुत ही simple थे diet question पुचे वे थे तो मेरे को उमीद है कि हर एक student अंसिंग पैसे में बहुत अच्छा score करेगे और गाइस grammar portion और के अंदर मेरे को पूरा paper मैंने एक बार देखा students का तो मेरे को उस पूरे question paper के अंदर ऐसा कोई भी पार्ट नहीं लगा जो आउट्टोस लेबल्स था या फिर जो ना आए बहुत simple paper था बहुत ही जाद़ simple था class 12 का English paper class 10 से भी काफी simple था तो मेरे को उमीद है कि आप सभी बहुत अच्छा score करने वाल हो English के अंदर और आप मेरे को comment करके जुरूर बताना कि आपका paper कैसा हो और आपको क्या लगता है physical education easy था या फिर English easy था मेरे को लगता है English ज्यादा इजी सा physical education से तो दोस्तों जैसा भी आपने physical education का exam दिया English का exam तो आपको यह तो समझा आगया कि जो जो बोड एक्जाम का paper हो तो मेली पीवेशे के question paper से या फिस सैंपल paper से ही बन कर आते हैं कई बार सेम questions आ जाते हैं कई बार गुमाफिरा के questions पूछे जाते हैं लेकिन जो questions का source होता है वो main sample paper या पीवेशे के question paper से ही होता है दोस्तों मेरे को उमीद है कि आपका English paper काफी अच्छा हुआ होगा और आप सभी बहुत अच्छा score करोगे English exam के अंदर अगर आप मेंसे कोई ऐसा student है जिसका कोई question छूट गया फिपर छूट गया तो वो demotivate मत हो आपको जो next exam है उसकी preparation करनी start कर दो motivate होकर जो paper हो गए उसके अदर अ कोई problem तो मैंने screen पर अपने Instagram account की BID दे उससे message करके अपने questions पूर सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी student बहुत अच्छा score करोगे तो दोस्तों में फिर मिलें नेक्स वीडियो में तब तक आप सभी आपके next board exam के लिए best of luck